हेलो प्रोग्रमर्स वेलकम इंदा गोड़ दिकास माइन इस रिकास के सब आज के वीडियो में सुम्दों डेटाइप्स के आगे की पार्ट को देखते हूं जैसा कि अपनों को ने पिछले वीडियो में डेटाइप्स के ओवर्वी को पूरी तरह से कवर कर लिया था अगर आपको ने उस वीडियो को कवर नहीं किया है तो प्लीज उस वीडियो को जाकर देख लिए इस लिंक देस्क्रिप्ट्रम में है और चलिए हम लोग देटाइप्स के ऊपर डिटेएंड एवर्शिस करते हैं और समझते हैं कि what is by data time ओके चलिए देखते हैं कि अगर अगर हम लोग कुछ नुमेरिक टेटाइप्स के वाले में अगर बात करने हैं तो आपको यहां से एक चीज समझ में आता होगा कि नुमेरिक टेटाइप्स जो है ज़रूरी नहीं कि हम इसा पॉसिटिक फॉर्म नहीं है हो सकता है कि उनके निगेटिब फॉर्म भी हो सकते हैं इसलिए यह उन्हीं मेरिक टेटाइप्स हैं उनको साइन डेटाइप्स जो है मतलब इनकी range जो है minus to plus की तरह होती है जैसे अब आएए हम दो right data type के through इसे समझ कर देखे है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते है कि by data type जो है इसकी size 8 bit है 8 bit means 1 byte और इसकी range है minus 128 to 127 है जो यह 128 to 127 क्यों है आगे अभी हम दो किसी वीडियो में देखेंगे और इसकी जो maximum value है तो आप समझ सकते है कि इसकी maximum value है वो positive side by 127 है and minimum value minus 128 है जो यह positive side by 127 जिसकी maximum value क्यों है आएए उसको हम लोग समझते है जो आप यहाँ पर size देख सकते है कि इसकी size जो है 1 byte means 8 bits जो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि 8 bits available है अब जैसा कि हम लोगों ने बात किया कि जो numeric value होते हैं जो numeric data times होते हैं वो sign data times होते हैं positive or negative sign के लिए reserve होता है और बाकी के जो 7 bits हैं इसकी अंदर हम लोग 0 या 1 रख सकते हैं तो अगर हमें max value रखनी है तो आप समझ चकते हैं कि हमें सारे bits हैं उनके अंदर 1 रखना हो तो इसकी value 127 ही या चलिए हम लोग करके भी दिख लिए तो आप यहां पर देख सकते हैं कि हमारे पास 7 bits हैं तो हम इने convert कैसे करें सो सबसे first bit जो होगा यहां पर वहां पर हम लोग क्या करेंगी लिखेंगे 2 to the power 0, 2 to the power 1, 2 to the power 2, 2 to the power 3, 2 to the power 4, 2 to the power 5, 2 to the power 6 अब यह जो सारे numbers हैं इनका expression बनाएंगे इसे add करेंगे और उसे solve करेंगे तो चलिए को हम लोग करके देखेंगे तो हम लोग जब इसे solve करते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि हमें जो value मिली है वो हमें 127 मिली अब बात यह आती है कि अगर इसकी max value 127 है तो फिर negative side पे 128 क्यों हमें मिलेगे तो जी हां इसका answer यह है कि जो हमें इसका binary form positive side पे मिलता है उसका अगर आप loose complement निका देगे तो आपको negative side पे 128 मिल जाएगा और चलिए हम लोग कुछ examples के through इसे solve करके देखते हैं कि इसके अंदर हम लोग इतने range से कितने range के बीच data डाव सकते हैं किस तरीके के data इस तुद्य यह data type allow करेगा और कौन set data types को डालने पे यह error देगा और क्या error देखते हैं तो चलिए देखते हैं तो suppose लोगों के class बना लिते हैं that is solution and then suppose अगर हम लोग यहां पर लिखते है by x is required to 25 तो आप यहां पर देख सकते हैं कि x की जो value रखी हम लोगों ने 25 रखी है 25 जो value है वो byte के range के अंदर आता है मतलब minus 128 to plus 127 के बीच आता है definitely यह जो number है इससे successfully combined हो जाना चाहिए आए चेक करें So as you can see here कि यहां यह जो code है वो successfully execute हो गया है Why? Because कि यह जो है जो number हम लोगों ने value दिया है वो byte के range के अंदर है अब चलिए हम लोगों कुछ और values को यहां पर enter करके और check करते हैं कि इस तरीकी के values को यह store कर सकते है So suppose हम लोगों ने 0.27 यह जो कि इसके range के अंदर है So आप देख सकते हैं यह successfully execute हो चुका है 1.27 इसके range के अंदर है अब अगर हम लोग इसके range के बाहर की value दाते हैं So आईए हम लोग इसे check करते हैं और देखते हैं कि यह error देता है या नहीं और क्या error message देता है और एक चीज़ और मैं हमें clear कर देता हूँ कि आपको उन error messages को याद रखना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि आने माले interviews में या किसी exam में ये questions आपसे बूच दिये जाएं So that is why कि आपको ये याद रखना चाहिए कि अगर अगर data types की values अगर range के बाहर दाते हैं तो क्या error messages दाता है So चलिए देखे So आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमें एक error message दो रहा है Type message is possible lossy conversion from int to byte मतलब int type की data को byte type की data में convert नहीं गया सकते हैं मतलब जो इसकी range की बाहर की data होती है जो byte data type की range की बाहर की data है उसे वो as of integer और int data type print करता है So वो कह रहा है कि int data type को byte type की data के अंदर convert करना possible नहीं है वहाँ पर data का loss होती है So that is why it is not executed चलिया हम लोग कुछ और data डाल करके देखते हैं Suppose हम लोग true डाल करके So जब हम लोग इसके इंतर true data type को एंदर करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें इस बार अलग compilation error देला है और वो जो compilation error है that compilation error incompatible type boolean cannot be converted to byte boolean data type को byte data type डाल करवर्ड नहीं किया रहा सकता है यह totally different है So इसलिए यह incompatible type error दे रहा है true time के data को byte data डाल के अदर नहीं डाल रहा सकता है इसमें possible loss in conversion नहीं हो रहा है इसमें conversion नहीं possible है Okay अब next Now हम लोग string type के data को पिलाजन के देख रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें क्या रहने सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं incompatible type spring cannot be converted to byte okay मतलब string type के data को byte type के डेटा के अदर नहीं डाल रहा सकता है ठीक है So I think कि आप लोगों को समझने आ लिया होगा हम लोगों ने यहाँ जितने वी examples हैं उन्हों सब को cover कर लिया है तो आप यहाँ पर फिर से एक बार वर वर देख सकते हैं So byte x is equal to 50 क्या यह execute होगा तो हाँ यह विलकुल execute होगा क्योंकि 50 byte के range के अंदर है उसके बार byte x is equal to 127 Yes byte x is equal to 127 भी execute होगा क्योंकि यह भी byte के range के अंदर है Now byte x is equal to 128 So यह execute मिलनी हो सकता है क्योंकि positive side percent to 127 तक ही ले सकते हैं 128 इसके range के बार है So यह बोलेगा possible lossy conversion It cannot be converted to byte उसके बार byte x is equal to minus 128 Yes, यह execute हो जाएगा कि negative side पे हम लोग 128 तक use कर सकते है Now byte x is equal to minus 130 यह possible नहीं है क्योंकि हम लोग negative side पे उसकी range को cross कर जा रहा है इसलिए यह possible नहीं है Byte x is equal to 50.5 आप यहाँपे देख सकते हैं कि 50.5 जो है एक decimal pointed number है और decimal pointed number को integral number के अंदर convert नहीं किया जा सकता है इसलिए यह error देख और वो error के होगा incompatible type double cannot be converted into byte नाव next byte x is equal to 2 यहाँ भी हमें सेम error message दिलेगा incompatible type into byte x is equal to vickers वह यह जो भी génér स्प्रिंग का नहीं है वह एक not sprig type के डीटा है असे same error message मिलेगा that message जैंसेड this should not be converted into that is imaginary type ее et तो उख को और ब saben takeaway में समयना आया होगा अगर आपको अबी भी कोई doubt है तो तो आप कमेट सेक्शन के लिख सकते हैं, कमेट सेक्शन इस ओगन फो यू, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज लिट दा लाइक बटन, सबस्क्राइब तो माई चैनल and आपको बनाजने चैनल Thank you